जय हिंद दोस्तों। आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे फिर से सोशल साइंस का यानी कि एसएसटी का वायरल पेपर। दोस्तों अगर आप भी क्लास 10th में हैं और आपका एग्जाम 16 फरवरी को है एसएसटी का पेपर और अभी तक आपने सोशल साइंस में कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो आज के इस वीडियो का जितना भी क्वेश्चन है आप लोग अगर पढ़ के जाते हैं तो इस बार 16 फरवरी को याद रखिएगा दोस्तों, 16 फरवरी को जिनका भी एग्जाम है एसएसटी में धो देगा और 95 प्लस करके जरूर आएगा। ठीक है, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सोशल साइंस में 80 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है और 40 क्वेश्चन बनाना होता है। ठीक है, और शेष जो भी क्वेश्चन रहता है शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन रहता है। अभी हमारा ऑब्जेक्टिव का A to Z question चल रहा है। इस क्वेश्चन को देखने के बाद आप लोग बोर्ड एग्जाम में 16 फरवरी को एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आइएगा। कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी इस बार एसएसटी को लहरा देगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28 से श्री गणेश करेंगे। इससे पहले का क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो जाइए, वीडियो बन चुका है, जाके देख लीजिए। चलिए इसका जवाब दीजिएगा। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। आगे चलते हैं, फिर बातें करेंगे। किस समझौते के तहत वियतनाम को दो भागों यानी उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम में बांटा गया? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है जेनेवा समझौता में, जेनेवा समझौता, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। बोला है कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है लाहौर अधिवेशन में, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़े। क्वेश्चन नंबर 30 में दिया गया है कि धरासना में किनके नेतृत्व में नमक सत्याग्रह हुआ था दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है किनके नेतृत्व में सत्याग्रह, नमक सत्याग्रह हुआ था, तो आप सभी को याद रखना है सरोजिनी नायडू के जो है नेतृत्व में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन है जो कि काफी इंपोर्टेंट है, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हुई दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है ऑप्शन नंबर डी 1866 ईस्वी में। ठीक है, चलिए एक एक क्वेश्चन को दिमाग में नोट कर लीजिए, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो सोहन सिंह भकना ने। सोहन सिंह भकना ने, नाम भी कमाल का है, Sohan Singh Bhakna, option number C याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है 33 दोस्तों, Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों आप सभी को याद रखना है 1907 में जो है Tata iron and steel company की स्थापना हुई थी, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 34, जवाब दीजिएगा, स्पिनिंग म्यूल का आविष्कार किसने किया? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है जेम्स हारग्रीव्स ने, जेम्स हारग्रीव्स ने, ऑप्शन नंबर ए याद रखना है। चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 35 है कि सामंती व्यवस्था के स्थान पर किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है प्रगतिशील, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, बोला गया है कि 1929 की मंदी का सबसे बुरा प्रभाव किस देश पर पड़ा? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है संयुक्त राज्य अमेरिका पर जो है 1929 की मंदी का सबसे बुरा प्रभाव पड़ा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 37 को देखिएगा, बोला है कि न्यू डील का संबंध निम्न में से किससे था? न्यू डील का संबंध निम्न में से किससे था? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है राजनीतिक नीति से, राजनीतिक नीति से, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर 38 है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है 1945 में जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई। केवल वीडियो को देखते रहिए, सुनते रहिए दोस्तों, एक एक क्वेश्चन आपके दिमाग में चला जाएगा और याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ? इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। उम्मीद है कि आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दीजिएगा। मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ था दोस्तों? मुद्रण कला का मतलब हुआ मुद्रा का जो है आविष्कार सबसे पहले कहाँ हुआ था? जापान में, चीन में, उत्तरी कोरिया में, ब्रिटेन में। तो उम्मीद करेंगे कि आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दिए होंगे। तो आप लोगों को याद रखना है चीन में, ऑप्शन नंबर सी एकदम बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 40 है कि प्रथम पेपर मिल की स्थापना किस देश में हुई? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। पेपर मिल, प्रथम पेपर मिल की स्थापना किस देश में हुई थी? तो आप सभी को याद रखना है प्रथम पेपर मिल की स्थापना जो है जर्मनी में हुई थी, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। और दोस्तों आप लोगों को फिर से बता दें कि अगर आप भी क्लास 10th में हैं और आपका सोशल साइंस का जो फाइनल पेपर है वो 16 फरवरी को अगर है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आज का जो पेपर और क्वेश्चन देख रहे हैं ये वही क्वेश्चन पेपर है जो आपको 16 फरवरी के फर्स्ट या सेकंड सिटिंग में देखने को मिलेगा। जो स्टूडेंट अभी तक सोशल साइंस में कुछ भी नहीं पढ़े हैं, A to Z question पढ़ के जाइएगा और एग्जाम में सभी क्वेश्चन को धो के आइएगा। और 95 प्लस तो इस बार सोशल साइंस में कर लेना है फिक्स, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 41 को देखिएगा। बोला है कि 95 थेसिस के लेखक कौन है दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है मार्टिन लूथर है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, संवाद कौमुदी किस भाषा का समाचार पत्र था? तो आप सभी को याद रखना है बंगला का जो है ये समाचार पत्र था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 43 को देखिएगा। बोला है रूसो कहाँ का दार्शनिक था? रूसो कहाँ का दार्शनिक था? तो आप सभी को याद रखना है फ्रांस का दार्शनिक था, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट है और आप लोग गोलघर उम्मीद करते हैं कि आप लोग गए होंगे। जो जो नहीं गए हैं कमेंट बॉक्स में कीजिएगा कमेंट, और जो गए हैं वो भी कमेंट कीजिएगा। गोलघर का निर्माण कब हुआ था और बताइएगा गोलघर है कहां पर, गोलघर कहां पर है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। गोलघर का निर्माण कब हुआ था दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है 1786 में गोलघर का निर्माण हुआ था, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45 आपके सामने। बोला गया है असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था? तो आप सभी को याद रखना है सितंबर 1920 कोलकाता अधिवेशन में, सितंबर 1920 कोलकाता अधिवेशन, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर 46 है दोस्तों, ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की? तो आप सभी को याद रखना है MN राय ने ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, यंग इटली की स्थापना किसने की? और उम्मीद करेंगे इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में आप ही दीजिएगा, ठीक है। तो यंग इटली की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है। जल्दी से 5 सेकंड का समय देते हैं, कमेंट बॉक्स को कमेंट से भर दीजिए।
ठीक है, तो यंग इटली की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो हम बता दें इसका जो राइट आंसर होगा मैजनी, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, मैजनी ने यंग इटली की स्थापना की थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 48 है दोस्तों, बोला गया है कि भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था? भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है 1946 में भारतीय संविधान का संगठन हुआ, ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 में बोला गया है कि निम्न में से कौन संघ सूची में है? कौन जो है संघ सूची में है? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है शिक्षा जो है हमारा संघ सूची में है, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 50 बोला गया है कि संविधान संशोधन हेतु संसद के दोनों सदनों में कितना बहुमत आवश्यक है? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है 2/3 बहुमत जो है आवश्यक है, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, बोला गया है राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत किस समिति की अनुशंसा पर हुई? तो आप सभी को याद रखना है ये जो हुआ था बलवंत राय मेहता समिति के अनुशंसा पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 52 है दोस्तों, बोला संविधान का कौन सा संशोधन विधेयक पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है? तो आप सभी को याद रखना है 73वां, क्या याद रखना है? 73वां, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 53 आपके सामने है। बोला गया है पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा स्तर निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों आप सभी को याद रखना है पंचायत समिति, पंचायत समिति बिल्कुल राइट आंसर होगा। और चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने, बोला गया 1975 के आपातकाल के समय प्रधानमंत्री कौन थे? 1975 के आपातकाल के समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो आप सभी को याद रखना है Indira Gandhi, Indira Gandhi option number A. तो उम्मीद करेंगे दोस्तों कि आप सभी को क्वेश्चन नंबर 28 से 54 तक क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। और आप लोगों को फिर से बता दें कि अगर आप भी क्लास 10th में हैं और आपका एसएसटी का फाइनल एग्जाम 16 फरवरी को है, जिनका भी एग्जाम 16 फरवरी को है वो आप सभी इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें जितना भी क्वेश्चन कराया गया है और ये पेपर जो है ये वही क्वेश्चन और पेपर है जो आपको 16 फरवरी के फर्स्ट या सेकेंड शिफ्ट में देखने को मिलेगा। और इस बार आप लोगों को घबराना नहीं है, जो भी स्टूडेंट डर रहे हैं सोशल साइंस से बिल्कुल भी नहीं डरना है। और जो स्टूडेंट अभी तक नहीं पढ़े हैं ये वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को दिमाग में नोट कर लीजिए और इस बार एसएसटी में 95 प्लस करके आना है और झंडा गाड़ देना है। तो उम्मीद करेंगे कि ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह से आने वाले सभी सब्जेक्ट का वायरल पेपर आप लोगों के पास पहुंचता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।